Hello friends, welcome to my YouTube channel universe classes. स्वागत है आपका universe classes में। इसमें हम बात करेंगे टीजीटी, पीजीटी और एलटी ग्रेड के लिए भूगोल के प्रैक्टिस सेट की। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के इस महत्वपूर्ण सेशन की। पहला क्वेश्चन लेते हैं, सामान्यतः कैल्शियम कार्बोनेट की चट्टानों का अपरदन निम्नलिखित में से किसके द्वारा होता है? नदी, हिमनद, पवन या फिर भूजल के द्वारा। तो कैल्शियम कार्बोनेट की जो चट्टानों का अपरदन होता है वह होता है भूजल के द्वारा। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन लेते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? सही नहीं पूछा गया है। जब भी एग्जाम में आप जाएंगे तो ध्यान देंगे कि इस तरह के जो स्टेटमेंट, इस तरह के जो क्वेश्चन होते हैं, सिली मिस्टेक की वजह से एक या दो क्वेश्चन गलत हो जाते हैं, तो इसको आपको बचा लेना है। विषुवत रेखीय प्रदेशों में वर्षा का औसत वार्षिक योग सर्वाधिक होता है। महाद्वीपों के आंतरिक भागों में स्थित प्रदेश कम वर्षा वाले होते हैं। या फिर सी है, ठंडी महासागरीय धाराएं तटीय क्षेत्रों में पर्याप्त वर्षा करती हैं। या फिर डी है, पर्वतीय भाग में वायु के ऊपर उष्मा प्रादेशिक जलवर्ष वितरण को प्रभावित करने वाले प्रमुख कारक हैं। तो कौन सा हो जाएगा? इसमें हो जाएगा ठंडी महासागरीय धाराएं तटीय क्षेत्र में पर्याप्त वर्षा करती हैं। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। और होता क्या है, जब ठंडी महासागरीय जो धाराएं होती हैं वह तटीय क्षेत्रों में वर्षा नहीं करती हैं, बल्कि ठंडी धाराओं के कारण तटीय भागों में शुष्कता का वातावरण बन जाता है और ठंडी धाराएं उच्च वायुदाब का निर्माण करती है, जिस कारण न तो संघनन की क्रिया आरंभ होगी और न ही वर्षा होती है। तो क्या है, option number D C correct है। सूची एक को सूची दो से सम्मिलित करना है और एक तरफ दिया है महासागरीय धाराएं और दूसरी तरफ है उससे संबंधित महासागर या फिर सागर। बात करेंगे अगुलहास धाराएं की। अगुलहास धारा किससे संबंधित है? यह है दक्षिणी हिंद महासागर की धारा है। तो अगुलहास दक्षिणी हिंद महासागर पहले का एक हो जाएगा। हम्बोल्ट धारा क्या है? यह दक्षिणी प्रशांत महासागर है। हम्बोल्ट धारा दक्षिणी प्रशांत महासागर की धारा है। क्यूरोसियो, तो जो क्यूरोसियो है वह क्या है? क्यूरोसियो उत्तरी प्रशांत महासागर की जलधारा है। उत्तरी प्रशांत महासागर की धारा है कौन सी? क्यूरोसियो, सॉरी। हम्बोल्ट दक्षिणी प्रशांत महासागर, ये गड़बड़ लग गया है, और क्यूरोसियो उत्तरी प्रशांत महासागर। बेगुला धारा किसकी है? तो यह दक्षिणी अंध महासागर की धारा है। ए का एक, बी का चार, सी का तीन और डी का दो। ऑप्शन नंबर ए में दिया गया है, ए वाला ऑप्शन करेक्ट है। समुद्री तरंग वेग निम्नलिखित अनुपातों में से किसके द्वारा सही सही दर्शाया जाता है? तरंग ऊंचाई का तरंग लंबाई से, तरंग लंबाई का तरंग अवधि से, तरंग ऊंचाई का तरंग अवधि से या फिर तरंग लंबाई का तरंग ऊंचाई से। इसको दर्शाया जाता है तरंग लंबाई का तरंग अवधि से। ऑप्शन नंबर बी सही है। अगला क्वेश्चन लेते हैं, सूची एक को सूची दो से मिलाना है और बताना है कि कौन सा कूट इसमें से करेक्ट हो जाएगा।
कटावेटिक विंड क्या है? यह उच्च भूमि में स्थित वायु का प्रवाह है। कटावेटिक विंड उच्च भूमि में स्थित वायु का प्रवाह है। कौन सा है? ए का तीन। चिनूक क्या है? गर्म शुष्क वायु का राकी पर्वतों के पूर्वी ढलान की ओर बहना है चिनूक। बी का एक। और सांताना क्या है? सांताना दक्षिणी कैलिफोर्निया में, सांताना जो है दक्षिणी कैलिफोर्निया में गर्म शुष्क क्या है? वायु है। दक्षिणी कैलिफोर्निया में गर्म शुष्क वायु है। और फान क्या है? आल्प्स के पूर्वी ढलान में बहने वाली गर्म शुष्क वायु। ए का तीन, बी का एक, ए का तीन, बी का एक, ऑप्शन नंबर बी में दिया गया है और बी ऑप्शन क्या है? करेक्ट हो जाएगा। प्रायद्वीपीय पठार की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? कैलाश चोटी, अनाईमुड़ी चोटी, अन्नपूर्णा चोटी या फिर खंडेश चोटी। तो प्रायद्वीपीय पठार की पूछा जा रहा है कि सबसे ऊंची चोटी कौन सी है, तो जो यह चोटी है वह है अनाईमुड़ी चोटी, ऑप्शन नंबर बी सही है। अगला क्वेश्चन लेते हैं, निम्नलिखित में से कौन भारत में सबसे पूर्व में अवस्थित है? नीलगिरी पहाड़ियाँ, सतमाला पहाड़ियाँ, मैकाल श्रेणी या फिर महादेव पहाड़ियाँ। सबसे पूर्व में पूछा गया कौन सी स्थिति है इसकी इन पहाड़ियों में से, तो सबसे जो पूर्व में स्थित है वो है मैकाल श्रेणी, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। और बात करेंगे जो है मैकाल श्रेणी सबसे पूर्व में स्थित है। यह श्रेणी सतपुड़ा का पूर्वी भाग है। यह मध्य प्रदेश में शहडोल, मांडला एवं छत्तीसगढ़ के बिलासपुर जिले तक विस्तृत है, यानी कि मध्य प्रदेश से छत्तीसगढ़ तक। और इसकी सबसे ऊंची जो चोटी है वह अमरकंटक है, जहाँ से नर्मदा, सोन, वेनगंगा नदियाँ क्या होती हैं? प्रवाहित होती हैं। तो सी ऑप्शन क्या है? बिल्कुल करेक्ट है। हिमालय की कराकोरम पर्वत श्रृंखला में सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? माउंट किलिमंजारो, अन्नपूर्णा पर्वत, नंगा पर्वत या फिर माउंट केटू। पूछा गया है हिमालय की कराकोरम पर्वत श्रृंखला, याद रखना है कराकोरम पूछा गया है। तो हिमालय को मुख्यतः किस कितने भागों में बांटा गया है? हिमालय की जो है चार समांतर श्रेणी में विभाजित, यानी कि हिमालय को मेनली चार समांतर श्रेणी में विभाजित किया गया है। ट्रांस हिमालय, पहला है ट्रांस हिमालय, दूसरा क्या है यहाँ लिख रहा हूँ ट्रांस हिमालय है, बृहद हिमालय है, मध्य हिमालय है और फिर शिवालिक हिमालय है। ये चार पार्ट हैं हिमालय के। और ट्रांस हिमालय के अंतर्गत ही कराकोरम, कैलाश, जास्कर एवं लद्दाख पर्वत श्रेणियाँ आती हैं। कराकोरम पर्वत श्रेणी को कराकोरम पर्वत श्रेणी को उच्च हिमालय की रीढ़ कहते हैं। और भारत की सबसे ऊंची जो चोटी है वो केटू है या फिर गाडविन आस्टिन। भारत की बात किया जा रहा है, भारत की जो सबसे ऊंची चोटी है वो केटू है, केटू है या फिर इसी को बोलते हैं गाडविन या आस्टिन। इसकी ऊंचाई कितनी है? इसकी ऊंचाई है आठ हज़ार छः सौ चौवालीस, आठ हज़ार छः सौ चौवालीस मीटर इसकी ऊंचाई है केटू।
तो ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा? बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। I hope आप इसको समझ पाएंगे। अगला क्वेश्चन लेते हैं। निम्नलिखित विद्वानों में से किसने सर्वप्रथम वर्ष 1960 में सागर नीतल प्रसरण की संकल्पना को प्रतिपादित किया था? H Hess, J T Wilson, A N Strahler या फिर ए वेगनर ने। किसने किया था? यह किया था ए एच हैस ने। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, भूसन्नतियों के किनारे पर निर्मित समानांतर सीमांत श्रेणियों को क्या कहते हैं? क्रेटोजेन, होस्ट, रैंडकेटेन या फिर अग्रदेश। तो इसको इसको बोला जाता है रैंडकेटेन। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। अगला क्वेश्चन, मैग्मा जो पृथ्वी के सतह तक पहुंचती है और फिर ठोस हो जाती है क्या कहलाती है? कार्ट्स, लावा, ग्रेनाइट या फिर सिलिकेट। जो मैग्मा होती है वह पृथ्वी के सतह तक पहुंचती है और क्या हो जाता है? ठोस हो जाता है, उसको बोला जाता है क्या? लावा बोला जाता है। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। तो चलिए क्वेश्चन लेते हैं। विषुवत रेखा से ध्रुव की ओर बढ़ बहने वाली भूमंडलीय पवनों का सही क्रम क्या है? पूछा गया विषुवत रेखा से ध्रुव की ओर। अब यह है, देखिए ये है विषुवत रेखा। अब ध्रुवों की ओर बहने वाली जो पवनों है उनका क्रम क्या है? तो उनका जो क्रम हो जाएगा वो हो जाएगा व्यापारिक पछुआ और ध्रुवी, व्यापारिक पछुआ और ध्रुवी पवन, बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। याद रखिएगा व्यापारिक पछुआ और ध्रुवी पवन, बी ऑप्शन करेक्ट है। सुनामी क्या है? ज्वारी तरंगे हैं, तटीय लहरें हैं, भूकंप द्वारा उत्पन्न तरंगे हैं या फिर स्वच्छ जलधारा हैं। तो सुनामी क्या है? सुनामी जो है भूकंप द्वारा उत्पन्न तरंगे हैं, सी ऑप्शन करेक्ट है। सौर कलंक है, सौर कलंक क्या है? सूर्य की सतह के काले धब्बे, सूर्य के समीप लाल धब्बे, सूर्य के समीप काले धब्बे या फिर पृथ्वी पर काले धब्बे। तो जो सौर कलंक है वह है बेसिकली सूर्य की सतह के काले धब्बे, ए ऑप्शन सही है। निम्नलिखित में से कौन पवन के अपरदनात्मक कार्य द्वारा निर्मित स्थलाकृति नहीं है? पवनोढ़ मैदान, इंसेल वर्ग, छत्रक शिला या फिर यारडांग। यारडंग क्या है? यह है पवनोढ़ मैदान, ए ऑप्शन सही है। किलिमंजारो पर्वत निम्नलिखित में से किस महाद्वीप में स्थित है? एशिया, यूरोप, अफ्रीका या फिर ऑस्ट्रेलिया। तो किलिमंजारो पर्वत स्थित है अफ्रीका में, सी ऑप्शन बिल्कुल सही है। पाकिस्तान के साथ उभयनिष्ठ सीमा वाले भारतीय राज्य या केंद्र शासित प्रदेश कौन से हैं? यानी कि पाकिस्तान के साथ सीमा बनाने वाले राज्य कौन से हैं? ये यह क्वेश्चन है। तो कौन से हैं? गुजरात, हिमाचल प्रदेश। एक याद रख लीजिएगा, ट्रिक है, पंगुल राज, पंगुल राज, पंगुल पंगुल राज्य याद कर लेंगे तो आपका ये काम हो जाएगा। प से पंजाब, गु से गुजरात, ल से लद्दाख, आर से राजस्थान और ज से क्या हो गया? जम्मू कश्मीर। कितने हो गए? पांच राज्य हैं। तो पंजाब, गुजरात, लद्दाख, राजस्थान और जम्मू कश्मीर। किसमें आ रहा है? पंजाब, देखिए गुजरात मिल रहा है, जम्मू कश्मीर है, पंजाब है और राजस्थान है। लद्दाख नहीं दिया गया है, लेकिन सी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। भूगोल सभी विज्ञान की जननी है, यह कथन किससे संबंधित है? प्रेस्टन ई जेम्स से, रिचर्ड हार्टसोन से, ई हंटिंगटन से या फिर कार्ल रिटर से। भूगोल सभी विज्ञान की जननी है, यह स्टेटमेंट किससे रिलेटेड है? यह है रिचर्ड हार्टसोन से। बी ऑप्शन करेक्ट है। आपके टीजीटी और पीजीटी एग्जाम में स्टेटमेंट से रिलेटेड भी क्वेश्चन पूछे जाएंगे, तो ये यह क्वेश्चन इंपॉर्टेंट लगा के इसको चलिएगा। चलिएगा आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्र उत्तर भारत के विशाल मैदान को दक्कन के पठारों और तटीय मैदानों से अलग करता है? मध्य उच्च भूमि, पूर्वी हिमालय, पश्चिमी हिमालय या फिर पश्चिमी शुष्क मैदान। कौन सा है? यह है मध्य उच्च भूमि, ए ऑप्शन करेक्ट है। निम्नलिखित में से कौन सा ब्लॉक पर्वत का उदाहरण है? हिमालय, फ्यूजियामा, आल्प्स या फिर वास वासजेस। तो कौन सा ब्लॉक पर्वत का उदाहरण है? हिमालय, फ्यूजियामा, आल्प्स या फिर वासजेस। तो यह है वासजेस, डी ऑप्शन बिल्कुल सही है। निम्नलिखित में से कौन स्वच्छंद उद्योग है? कागज, सीमेंट, इलेक्ट्रॉनिक्स, लौह तथा इस्पात। कौन सा स्वच्छंद उद्योग का उदाहरण है? कागज, सीमेंट, इलेक्ट्रॉनिक्स तथा लौह इस्पात। यह है इलेक्ट्रॉनिक्स क्या है? स्वच्छंद उद्योग का उदाहरण है। सी ऑप्शन करेक्ट है। निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा सुमेलित नहीं है? टेलर नियतिवाद, ब्लास संभववाद, ब्रून्स संभववाद, स्पेट प्रसंभा प्रसंभाव्यतावाद। तो कौन सा रिलेटेड है और कौन सा रिलेटेड नहीं है? पूछा गया कौन सा संबंधित नहीं है। ये उनकी संकल्पना है और यह भूवैज्ञ भूगोल भूगोलवेत्ता है। तो जो करेक्ट नहीं है वो है टेलर नवनियतिवाद। नवनियतिवाद किसकी है ये आप कमेंट में कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएंगे। ब्रिटिश कपास वस्त्र उद्योग मुख्य रूप से कहाँ केंद्रित है? लंकाशायर, लिवरपूल, लंदन या फिर बर्मिंघम। तो ब्रिटिश वस्त्र उद्योग केंद्रित है लंकाशायर में, ए ऑप्शन बिल्कुल सही है। अर्थव्यवस्था का कौन सा खंड टिकाऊ आर्थिक विकास के लिए सबसे कम आवश्यक है? प्राथमिक, द्वितीयक, तृतीयक या फिर चतुर्थक। तो अर्थव्यवस्था का जो सबसे टिकाऊ खंड है वह है चतुर्थक, डी ऑप्शन सही है।
वर्जीनिया यूएसए के लिए प्रसिद्ध है, यानी वर्जीनिया यूएसए में किस लिए प्रसिद्ध है? वस्त्र उद्योग, वैमानिक उद्योग, लौह इस्पात उद्योग या फिर नौसेना युद्धपोत निर्माण उद्योग। किस लिए कहाँ स्थित है? यह है नौसेना युद्धपोत निर्माण उद्योग। डी ऑप्शन करेक्ट है। तीस क्वेश्चन रहे, आप इसमें कितना करेक्ट कर पाए हैं कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएंगे। और यदि आपको इसकी पीडीएफ चाहिए तो आपको डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक मिलेगा, वहाँ से आप ज्वाइन करके पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं। आपको पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।